हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? गर्मियों का मौसम और ऐसे में अगर ठंडी ठंडी सी आइसक्रीम मिल जाए खाने के लिए तो क्या ही बात है। तो चलिए आज बनाते हैं ये घर में ही बनी बहुत ही tasty malai Kulfi, जिसे मैंने बनाया है ना मावा, ना अंडा, ना कंडेंस्ड मिल्क, ना व्हिप्ड क्रीम, किसी भी चीज़ की ज़रूरत आपको नहीं पड़ने वाली है। और आप देख सकते हैं बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली ये आइसक्रीम हमारी बनकर तैयार होती है। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ले लिया एक मिक्सी का जार और इसमें मैंने डाल ली आधा कप चीनी। अब मैंने आठ दस बादाम ले लिए, आठ दस काजू ले लिए और आठ दस ये पपाया की शीट्स थे मेरे पास वो ले लिए। एक चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर डाल दिया। अगर आप चाहें तो आधा कप मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। तीन से चार हरी इलायची डाल दी और इन सारी चीज़ों को पीस लिया। तो ये हमारा आइसक्रीम का प्रीमिक्स तैयार हो गया। इसे आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बनाकर रख सकते हैं और जब भी कभी आपका मन करे तो आइसक्रीम बना सकते हैं। अब गैस पर मैंने रख ली एक कढ़ाई और इसमें मैं डाल दूँगी एक लीटर फुल फैट क्रीम दूध। हो सके तो आइसक्रीम बनाने के लिए फुल फैट वाला ही दूध लें और पहले अब आपको दूध में एक उबाला लगने देना है। तो देखिए दूध में लगभग उबाला आ चुका है। अब आपको इस दूध को चार से पाँच मिनट के करीब पकने देना है, जब तक कि थोड़ा सा गाढ़ा सा टेक्सचर इस दूध का ना हो जाए। अब जितनी देर में हमारा दूध पक रहा है तो मैंने ले ली दो स्लाइस ब्रेड, बहुत ज़्यादा नहीं लेनी आपको। और पहले आप इनके किनारों को कट कर लें, किनारे हमें बिल्कुल नहीं चाहिए क्योंकि किनारों में ब्रेड के जो हल्का सा सॉल्ट फील होता है तो इसलिए आप किनारों को पूरी तरीके से हटा दें। तो देखिए मैंने किनारों को पूरी तरीके से हटा दिया है। इससे क्या होगा, जो आपकी kulfi का टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो देखिए दूध को पकते हुए पाँच से छः मिनट हो गई थी। तो इस समय जो हमने चीनी और ड्राई फ्रूट्स वाला मिक्स पीस के रखा था वो इसमें ऐड कर दें। और इसमें ऐड करने के बाद अब इसे आपको फिर से पकाना है जब तक कि ये मिक्सचर जो है थोड़ा सा और गाढ़ा ना हो जाए। ड्राई फ्रूट्स डाले हमने पीस के तो हमारा जो ये मिक्स है काफ़ी जल्दी गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं अभी से इसका टेक्सचर कि कितना गाढ़ा सा ये नज़र आ रहा है। फ्लेवर और कलर के लिए मैंने कुछ धागे केसर के डाल दिए हैं, अगर आपके पास हो तो डाल दें, वरना स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने चार पाँच मिनट और मिक्स को पकाया तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कि कितना गाढ़ा सा हो गया है। और अब जो वो हमने दो ब्रेड रखी थी उनको इस तरीके से टुकड़ों में तोड़कर आप डाल दें, छोटे-छोटे टुकड़ों में डालें। मैंने थोड़े से बड़े टुकड़े कर दिए थे, हालांकि जब ब्रेड दूध में पकेगी तो आप इस तरीके से जब इसे चलाएंगे थोड़ा प्रेसली तो ये आराम से इसमें मेल्ट हो जाएगी। तो बस अब आपको थोड़ा सा और गाढ़ा मिक्स होने तक इसको पका लेना है और ज़्यादा कुछ भी नहीं डालना है इसमें। बस जब तक इसका टेक्सचर थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए तब तक आप इस दूध को पका लें और बीच-बीच में स्पैचुला से इस तरीके से ब्रेड को प्रेस करते जाएं जिससे ये ब्रेड अच्छे से घुल जाए। आप चाहें तो ब्रेड को मिक्सी में चलाकर भी डाल सकते हैं जिससे ब्रेड क्रम्स बन जाएगा, तो ये आपको मैश करने वाली परेशानी नहीं होगी।
तो देखिए धीरे धीरे ब्रेड इसमें मिक्स होती जा रही है, आप देख सकते हैं। तो देखिए इसे पकते हुए तीन चार मिनट हो गए और आप देख सकते हैं कि ब्रेड काफ़ी हद तक अच्छे से इसमें मिक्स हो गई है और आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं कि कितना गाढ़ा हो गया है। मैं थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में kulfi बना रही थी तो मैंने एक लीटर दूध लिया। आप चाहें तो आधा लीटर में भी बना सकते हैं, बस जो मैंने क्वांटिटी में चीज़ें बताई हैं आप उसको हाफ कर दें। तो देखिए हमारा दूध काफ़ी हद तक गाढ़ा हो गया है। अब आप क्या करें, इसको निकाल लें एक अलग बाउल में और अब हमें इसे आधी कंसिस्टेंसी तक जमने के लिए फ्रीज़र में रख देना है, जिससे ये एकदम हाफ कंसिस्टेंसी तक जम जाए। तो देखिए मैंने इसे चार से पाँच घंटे फ्रिज में रख लिया था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच दूध की मलाई, वही जो नॉर्मल डेली घर में दूध यूज़ होता है वही मलाई मैंने ली है। और इस तरीके से मेरे पास ये इलेक्ट्रिक बीटर था तो मैंने इसका इस्तेमाल किया। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसे मिक्सी के जार में डालकर भी चला सकते हैं। तो देखिए अब इसे इस हाई स्पीड पर स्मूथली बीट कर लें जब तक कि इसका जो टेक्सचर है वो बिल्कुल क्रीमी सा ना हो जाए। तो देखिए हमारी जो kulfi का टेक्सचर है वो बिल्कुल क्रीमी हो गया है। तो इस तरीके से मेरे पास मिट्टी के बाउल थे तो मैं इसमें इसको जमा रही हूँ। आप चाहें तो किसी कंटेनर में, जिसमें भी आप पसंद करते हैं आप उसमें जमा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी मलाईदार ये kulfi आपकी बनकर तैयार होगी। आप इसका टेक्सचर अभी से देख सकते हैं कि कितना अच्छा जो टेक्सचर है वो आ गया है। अब मैंने थोड़ी सी गार्निशिंग ड्राई फ्रूट से कर दी है और थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डाल दी है। और अब जो हमारा बाकी का बचा मिक्स था, मेरे पास ये तीन बाउल थे तो मैंने ये तीन बाउल में इस वाले मिक्स को भर लिया। अब मैं आपको एक और तरीके से इसको जमाना बताऊंगी। तो पहले क्या करें, आप इन्हें फॉइल से कवर कर दें। इससे क्या होगा, बिल्कुल भी आइस आपकी आइसक्रीम में नहीं आएगी। तो अब मैंने ले लिया एक ग्लास और इसमें थोड़ा सा क्लीन रैप या कोई भी पॉलीथीन लगा लें और उसमें इस सारे मिक्स को भर दें और ऊपर से फॉइल से कवर करके इन्हें सात से आठ घंटे फ्रीजर में जमने दें। तो मैंने ओवरनाइट फ्रिज में इस आइसक्रीम को रख दिया था और आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से जो हमारी आइसक्रीम है ये जमकर रेडी हो चुकी है। आप इसका टेक्सचर, कलर भी देख सकते हैं कि दिखने में भी ये कितनी सुंदर और अट्रैक्टिव नज़र आ रही है। तो अब ग्लास वाली को भी अनमोल्ड कर लेते हैं। तो पहले हाथों से हल्की से गर्माहट दें और इस तरीके से आप पॉलीथीन को खींचते हुए आसानी से इसको निकाल सकते हैं। इसीलिए मैंने आपको ये क्लीन रैप लगाने के लिए बोला। तो देखिए हमारी जो kulfi है कितने अच्छे से निकल आई और आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी ये जो जमकर तैयार हुई है। तो चलिए कर लेते हैं कट। आप कट करने से ही देख सकते हैं कि कितने अच्छे मलाई वाले टेक्सचर की जो हमारी ये kulfi है वो बनकर तैयार हुई है। आपको काटने से ही पता चल रहा होगा इसका टेक्सचर कि बिल्कुल क्रीमी क्रीमी सी हमारी kulfi बनकर तैयार हुई है। तो ऊपर से कर लें थोड़े से ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग या जो भी आप पसंद करते हैं। मैंने थोड़े से बादाम, थोड़े से रोज़ पेटल्स और थोड़ी सी टूटी फ्रूटी इसके ऊपर सर्व कर दी है। तो लीजिए हमारी टेस्टी टेस्टी सी ये kulfi तैयार है। मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ कि ये कितनी सॉफ्ट और क्रीमी बनकर तैयार हुई है। बिल्कुल भी आइस इस आइसक्रीम में नहीं है।
देखिए पास से आपको टेक्सचर दिखाती हूँ मैं कि कितनी सॉफ्ट kulfi हमारी ये बनकर तैयार हुई है। तो अगर आपको मेरा ये तरीका यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप एक भी एक बार ज़रूर ट्राई करें टेस्टी सी kulfi. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।